तो दोस्तों, जैसा कि हमने आपको लास्ट वीडियो में पबजी के साथ 117 एप्लीकेशन किन कारणों से बैन हुआ था इसके बारे में बताया था, लेकिन दोस्तों आज हम पबजी से रिलेटेड एक गुड न्यूज़ लाए हैं। यह गुड न्यूज़ उनके लिए है जिनको पबजी खेलना पसंद है। तो दोस्तों वीडियो एंड तक देखना।
You're a superhero.
तो दोस्तों आप में से जितने भी पबजी लवर हैं उनके लिए यह गुड न्यूज़ है। आपकी PUBG MOBILE इंडिया में अनबैंड हो सकती है और इसे ऑफिशियली पबजी वालों ने ही अनाउंस किया है। तो दोस्तों जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि पबजी तो वैसे साउथ कोरिया की कंपनी ने डेवलप किया है, लेकिन पबजी का मोबाइल वर्जन चाइना की टेंसेंट कंपनी ने डेवलप किया है और इसी कारण पबजी को इंडिया में बैन किया गया। तो ऐसे में pubg corporation वालों ने यह डिसीजन लिया है कि जो PUBG MOBILE की फ्रेंचाइजी है इंडिया में वो टेंसेंट वालों को ऑथराइज नहीं करेगा और इसमें टेंसेंट को निकालने की बात चल रही है और पबजी वाले दोबारा इस पर इंडियन गवर्नमेंट से बात करेंगे। और इसमें सवाल यह आता है कि क्या हमें कि पबजी का इंडियन वर्जन भी देखने को मिल सकता है और ऐसे हमारा जो डेटा वगैरह है वह चाइनीज गवर्नमेंट के पास नहीं जा पाएगा। और दोस्तों आपके मन में यह क्वेश्चन जरूर होगा कि पबजी अनबैंड कब तक होगी। तो दोस्तों गेम का जो डेटा है वह पबजी वालों के पास पड़ा है, हमें इसमें सिर्फ थोड़ा सा चेंज देखने को मिल सकता है, वह भी प्राइवेसी पॉलिसी में, और इसको अनबैंड होने में शायद कुछ दिन या एक दो मंथ भी लग सकता है। और दोस्तों पबजी अनबैंड के गुड न्यूज के साथ एक सैड न्यूज भी है। पबजी के बैन होने के बाद दो इंडियन यंगस्टर ने सुसाइड कर लिया और ऐसा इन्होंने डिप्रेशन में आकर यह कदम उठाया। और दोस्तों हमें समझ में नहीं आता कि ऐसा रॉन्ग स्टेप क्यों लेते हैं। मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि गेम को गेम की तरह लीजिए, जान देना यह कहाँ की समझदारी है। अपना नहीं तो अपने पेरेंट्स के बारे में सोच लिया कीजिए। एट the end मैं यही कहना चाहूंगा कि थोड़ी सी समझदारी दिखाइए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पबजी के अनबैंड के न्यूज़ से खुश है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले।